नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं एक ऐसी प्रेरणादायक कहानी लेकर आया हूँ जो उन लोगों के लिए ख़ास है जो अपने जीवन में दुखों से, समस्याओं से, पीड़ाओं से जूझ रहे हैं और वो अपने जीवन को सुखमय बनाना चाहते हैं, सफल बनाना चाहते हैं। दोस्तों, इस कहानी में हमारे जीवन का बहुत ही बड़ा सार छुपा हुआ है, इसलिए इस कहानी को ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा, क्योंकि दोस्तों ऐसी ही कहानियाँ इंसान का जीवन बदलती हैं। दोस्तों, हर साल एक माता-पिता अपने पुत्र को उसके गर्मी की छुट्टियों में उसके दादा-दादी के घर ले जाते थे। 10 से 12 दिन तक वहाँ रहते थे और फिर वापस आ जाते थे। ऐसा ही हर साल चलता रहा। अब वो बच्चा थोड़ा बड़ा हो गया था तो उसने अपने माता-पिता से कहा कि अब वो अकेला ही अपने दादा-दादी के घर जा सकता है, तो इसलिए उसे वो जाने की अनुमति दे। अब गार्जियन है, माता-पिता पहले तो राज़ी नहीं हुए, फिर कुछ सोच विचार करके अपने बच्चे को सारी तरह की सावधानियाँ समझाते हुए अनुमति दे दी। अब जब जाने का दिन आया तो माता-पिता ने क्या किया कि लड़के को लेकर साथ स्टेशन गए, ट्रेन में उसकी सीट में उसे बिठाया और फिर बाहर आकर खिड़की में से बातें करने लगे। उसे एक बार फिर से सारी सावधानियाँ समझाईं। लड़के ने कहा कि उसे सब याद है, वो अच्छे से पहुँच जाएगा, वो चिंता ना करे। अब ट्रेन छूटने का समय हो गया था, ट्रेन को सिग्नल मिल गई थी, ट्रेन ने विसल भी बजा दी थी। तब पिता ने अपने पुत्र को एक लिफाफा दिया और कहा कि अगर रास्ते में तुझे डर लगे तो ये लिफाफा खोल कर इसमें जो लिखा है वो पढ़ लेना, तेरा डर दूर हो जाएगा। लड़के ने लिफाफा लिया और जेब में रख लिया। माता-पिता ने हाथ हिलाकर उसे विदा किया। ट्रेन चलती रही। स्टेशन आते तो लोग पुराने जो उतरते तो कुछ लोग नए चढ़ भी जाते और ज़्यादातर लोगों के साथ कोई ना कोई होता। यहाँ देखकर लड़के को अपना अकेलापन लगने लगा ट्रेन में। अब ट्रेन के अगले स्टेशन पे कुछ हुआ ऐसा कि एक ऐसी शख्सियत ट्रेन पे चढ़ी जिसका चेहरा बहुत ही भयानक था। पहली बार बिना माँ बाप के, बिना किसी सहयोगी के वो लड़का सफ़र कर रहा था, तो लड़के को थोड़ी सी घबराहट हो गई, वो थोड़ा सा उसे देख कर डर गया। लड़के ने क्या किया कि उसने अपनी आंखें बंद करके सोने की कोशिश की, पर वो बार बार भयानक चेहरा जो है उसकी आंखों के सामने आ रहा था। वो लड़का डर गया, नर्वस हो गया और तब उसे अपने पिता की दी हुई वो लिफाफे के बारे में याद आई जो उसने जेब में रखा हुआ था। उसने जेब से लिफाफा निकाला और उसने उस पे जो लिखा हुआ है वो पढ़ना शुरू किया। उस चिट्ठी में लिखा था उसके पिता ने कि तू डर मत, मैं पास वाले कंपार्टमेंट में ही हूँ, इस गाड़ी में ही बैठा हूँ।
ये पढ़ते ही उस लड़के का चेहरा जो है वो खिल उठा, उसका सारा जो डर है वो दूर हो गया। दोस्तों, हमारा जीवन भी कुछ ऐसा ही है। जब भगवान ने हमें इस धरती पे भेजा है, तब उन्होंने भी हमें एक ऐसा ही पत्र दिया है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि उदास मत होना, मैं हर पल, हर क्षण, हर जगह तुम्हारे साथ हूँ। जीवन की पूरी यात्रा तुम्हारे साथ करता हूँ, केवल तुम मुझे स्मरण रखता, रखते रहो। सच्चे मन से याद करना, तुम्हारे हर दुख, हर परेशानी, हर कष्ट में एक पल में मैं तुम्हारे सामने आ जाऊँगा। इसलिए दोस्तों, किसी भी परिस्थिति में हारना नहीं, निराश नहीं होना, हताश नहीं होना, घबराना नहीं, अपने भगवान पर, परमात्मा पे हमेशा हर पल, हर घड़ी, हर क्षण भरोसा रखना। वो हमारे साथ है, हमारे पूरे जीवन यात्रा के दौरान हमारे आखिरी सांस तक वो परमात्मा जो है वो हमारे साथ है। और आपकी हर परेशानी उसकी परेशानी है, आपके हर समस्या उसकी समस्या है और वो आपका साथ कभी नहीं छोड़ता है। और वो यही कहानी यही समझाती है कि जीवन के इस जो यात्रा में इंसान का जो जीवन यात्रा है उसमें उसके जीवन में जितने भी अच्छे बुरे उतार चढ़ाव खराब हर तरह के जो पल आते हैं, जो समय आते हैं, उसमें घबराने का नहीं, उसमें अपने भगवान को, अपने परमात्मा को याद करना और फिर परमात्मा आपके हर समस्या का निवारण करने वो खुद हाजिर होंगे किसी ना किसी तरीके से। तो दोस्तों, इस कहानी में यही समझाया गया है कि आपको अपने भगवान पे भरोसा रखना है, परमात्मा में भरोसा रखना है। आपको ये समझ लेना है कि आप अकेले नहीं हैं। जीवन के हर पल, हर घड़ी, हर क्षण वो भगवान, वो परमात्मा आपके साथ है। और देखिएगा दोस्तों, यही सोच, यही भरोसा आपको हर परेशानी, हर समस्या से, हर बाधा से आपको निकाल कर ले जाएगा, आपको रास्ता दिखाएगा और आपको एक इस दुख, समस्या, इस परेशानी वाले जीवन से निकाल कर आपके दुख को सुख में परिवर्तित करेगा, क्योंकि परमात्मा हमारे साथ है, हम अकेले नहीं हैं, तो घबराना नहीं है। तो दोस्तों, ये कहानी जो है ये वैसे तो बहुत छोटी सी है, लेकिन इसमें जो समझाने का मैंने प्रयास किया है वो यही कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें समस्या पे, अपने जीवन के दुखों से, परेशानियों से जो घबरा जाते हैं और वो कहते हैं कि मैं तो अकेला पड़ गया, मैं कैसे करूँगा, ये वो, बहुत सारी नेगेटिविटी आ जाती है। तो मैं उन लोगों से कहना चाहता हूँ, इस कहानी को सुनाने का मकसद ही यही था कि आप अकेले नहीं हैं। जब भी लगे आप अकेले हैं तो समझ जाइए आप अकेले नहीं हैं। ऊपर वाले ने आपको भी एक चिट्ठी दे रखी है और जिसमें उन्होंने बता रखा है कि मैं हर पल हर घड़ी तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हारे पास हूँ, बस मुझे दिल से याद करो, मैं हर पल मौजूद हूँ तुम्हारे लिए।
तो दोस्तों, कहानी कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह की बातें, इस तरह की कहानियाँ और भी रोचक रोचक इन्फॉर्मेशंस आप सभी लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ। मिलता हूँ दोस्तों अगले वीडियो में कुछ नई बातों के साथ, तब तक के लिए टाटा।